नमस्कार, आप देख रहे हैं CWB Hindi News. उत्तर भारत में लगातार मौसम का मिजाज बदलता हुआ नजर आ रहा है। जहां एक तरफ उत्तर भारत में मौसम ठंडा हो रहा है तो वहीं दक्षिण भारत में बारिश को लेकर अलर्ट जारी है। देश की राजधानी दिल्ली में मौसम शुष्क है, लेकिन प्रदूषण का स्तर बेहद खराब नजर आ रहा है। मौसम विभाग के मुताबिक बंगाल की खाड़ी में बन रहे कम दबाव के क्षेत्र की वजह से महाराष्ट्र, तेलंगाना, हैदराबाद, तमिलनाडु, केरल, कर्नाटक में बारिश को लेकर अलर्ट जारी किया हुआ है। वहीं दूसरी तरफ उत्तर भारत की बात करें तो इन राज्यों में सुबह शाम मौसम ठंडा रहने लगा है। इसके अलावा पहाड़ी राज्यों हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड और जम्मू कश्मीर में मौसम सामान्य बने रहने को लेकर अलर्ट किया है। वहीं मैदानी इलाकों में मौसम शुष्क बना रहेगा। वहीं उत्तर प्रदेश, पंजाब, haryana, राजस्थान, बिहार जैसे राज्यों में मौसम में बदलाव देखने को मिलेगा। भाजपा के पूर्व में रादौर हलके से विधायक रहे श्याम सिंह राणा शनिवार को सैकड़ों समर्थकों के साथ चंडीगढ़ में पूर्व मुख्यमंत्री ओम प्रकाश चौटाला के नेतृत्व में और अभय चौटाला की मौजूदगी में इंडियन नेशनल लोकदल में शामिल हुए। इनेलो सुप्रीमो ने कहा कि वो पूरे प्रदेश के मेहनतकश और कमेरे लोगों की तरफ से श्याम सिंह राणा को इनेलो पार्टी में शामिल होने पर उनका हार्दिक स्वागत करते हैं। उन्होंने कहा कि चौधरी देवीलाल की नीतियां किसान हितैषी थी, जिसका अनुसरण करते हुए इनेलो आज भी किसानों और कमेरों की लड़ाई लड़ रही है और जो भी स्वर्गीय देवीलाल की नीतियों में आस्था रखता है उन सभी का हमारी पार्टी में स्वागत है। स्नैचिंग की वारदातें रोकने के लिए पुलिस को जारी करनी पड़ी एडवाइजरी। रेवाड़ी पुलिस ने जागरूक करते हुए कहा कि अगर उनके आसपास कोई बगैर नंबर प्लेट की बाइक दिखाई देती है तो उनसे सतर्क रहें और इसकी सूचना तुरंत संबंधित पुलिस स्टेशन या पुलिस कंट्रोल रूम 100 नंबर पर या जीरो बारह चौहत्तर दो सौ पच्चीस एक सौ छप्पन व दो सौ तिरसठ एक सौ यानी two six three one double zero पर दे सकते हैं। शहर में बढ़ती स्नैचिंग की वारदातों को लेकर पुलिस ने एडवाइजरी जारी की है। खासकर एडवाइजरी के जरिए महिलाओं को जागरूक किया गया है। जिला पुलिस के अनुसार महिलाओं के साथ स्नैचिंग की वारदातें बढ़ी हैं, उनकी रोकथाम को लेकर ही एडवाइजरी जारी की है। नारायणगढ़ में भाजपा की ट्रैक्टर रैली के दौरान किसान की मौत मामले में भारतीय किसान यूनियन कार्यकर्ताओं पर दर्ज किए गए धारा 302 के मुकदमे के विरोध में भारतीय किसान यूनियन 29 अक्टूबर को अंबाला की मोहड़ा अनाज मंडी में महापंचायत करेगा। यह जानकारी कंबोज धर्मशाला में आयोजित प्रदेश स्तरीय बैठक के बाद पत्रकारों से बातचीत करते हुए भारतीय किसान यूनियन प्रदेशाध्यक्ष गुरनाम सिंह चढ़ूनी ने दी। चढ़ूनी ने कहा कि किसानों पर दर्ज मुकदमे वापस लिए जाने की मांग को लेकर महापंचायत में पहुंचने वाला हर किसान सिर पर कफन बांधकर पहुंचेगा। महापंचायत में सरकार को बता देंगे कि जनता की पावर क्या होती है। गुरनाम सिंह ने कहा कि नारायणगढ़ रैली में जिस किसान की मौत हुई है उसे किसी ने टच तक नहीं किया, लेकिन फिर भी पुलिस ने भारतीय किसान यूनियन कार्यकर्ताओं पर धारा 302 के तहत मुकदमा दर्ज कर दिया।
ई रजिस्ट्रेशन के माध्यम से तहसील कार्यालयों में भ्रष्टाचार पर अंकुश लगाने के बाद haryana के मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने एक और बड़ी पहल करते हुए भ्रष्टाचार का एक और अड्डा माने जाने वाले आरटीए कार्यालयों पर शिकंजा कसते हुए सभी जिलों में आरटीए सचिव के स्थान पर अलग से जिला परिवहन अधिकारी यानी डीटीओ नियुक्त करने की घोषणा की है। मुख्यमंत्री ने कहा कि नवरात्रों के शुभ अवसर पर शुद्धिकरण का मन बना चुके हैं और आरटीए के बाद हर विभाग जहाँ पर भ्रष्टाचार की गुंजाइश है उसको खत्म करेंगे। इनकी नियुक्ति दो दिनों के अंदर अंदर कर दी जाएगी और अब सभी 22 जिलों में आरटीए की बजाय डीटीओ होंगे। महर्षि दयानंद विश्वविद्यालय की डीडीई यानी दूरस्थ शिक्षा निदेशालय की यूजी यानी स्नातक की बीए तथा बीकॉम की तीसरे वर्ष की वार्षिक स्कीम की फ्रेश व रीअपियर तथा इंप्रूवमेंट की परीक्षाएं 23 अक्टूबर से प्रारंभ होंगी। परीक्षा नियंत्रक डॉक्टर बी एस सिंधु ने बताया कि डीडीई की बीएड तथा बीएड स्पेशल एजुकेशन दूसरे वर्ष की परीक्षाएं 24 अक्टूबर से प्रारंभ होंगी। इन्होंने बताया कि ये परीक्षाएं एमसीक्यू पैटर्न यानी मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन पर ऑनलाइन व ऑफलाइन मोड में आयोजित की जाएंगी। उपरोक्त पाठ्यक्रमों की परीक्षाओं की डेटशीट व परीक्षा संबंधित अन्य जानकारी विश्वविद्यालय की वेबसाइट से प्राप्त की जा सकती है। इंदिरा गांधी विश्वविद्यालय हमीरपुर को खेलकूद विज्ञान तथा व्यवहार परक और संज्ञानात्मक विज्ञान दो नए संकाय शुरू करने की अनुमति मिली है। दो नए संकाय शुरू होने से दो विभिन्न पाठ्यक्रम शुरू करने से रोजगार परक शिक्षा देने में मदद मिलेगी। खेलकूद विज्ञान संकाय दक्षिण haryana के लिए खेलों के विकास में मील का पत्थर साबित होगा। इस संकाय में योग विभाग को भी शामिल किया जाएगा। विश्वविद्यालय के कुलपति प्रोफेसर एस के गखड़ ने बताया कि आधुनिक समय शिक्षा के साथ साथ रोजगार परक विषयों को बढ़ावा देने का है। नए संकायों में इसी तरह के नए पाठ्यक्रम शिक्षा के उभरते हुए नवीन स्वरूपों का ज्ञान कराएंगे। इससे न केवल विश्वविद्यालय का चहुमुखी विकास होगा बल्कि राष्ट्रीय स्तर पर पहचान भी मिलेगी। शिक्षा विभाग को 15 साल बाद स्कूलों में भेजे गए एजुसेटों की याद आ गई। ऑनलाइन क्लासें लगाने के लिए भेजे गए एजुसेटों के बारे में जानकारी मांगी गई है कि किस स्कूल का एजुसेट वर्किंग में है या नहीं। इस बारे में अतिशीघ्र जानकारी भेजे जाने के निर्देश दिए हैं, पर हालत उसके उलट है। डेढ़ दशक पहले भेजे गए अधिकांश एजुसेटों की छतरी ही गायब है, जिसके जरिए पंचकुला से सिस्टम कनेक्ट होता था। बैटरी कबाड़ बन चुकी है। अडॉप्टर व कंप्यूटर बंद पड़े कमरों में धूल फांक रहे हैं। पिचानवे फीसदी सिस्टम पूरी तरह से नकारा हो चुके हैं। अभी यह स्पष्ट नहीं हो पाया कि विभाग इनको दोबारा से चालू करवाएगा कि या नहीं। आदेश आते ही स्कूल मुखियाओं ने जिस हालत में एजुसेट हैं उनकी वही स्थिति दर्शाकर रिपोर्ट मुख्यालय भेज दी है। haryana के समाज कल्याण विभाग ने जहां एक तरफ बड़ौदा हलके में नजरें इनायत कर रखी हैं, तो वहीं बहादुरगढ़ में पेंशन पात्र अधिकारियों की बेरुखी के कारण भटक रहे हैं। वे चाहे लाख फरियाद करें, लेकिन स्थिति में कोई सुधार होता नहीं दिख रहा। बड़ौदा हलके में एक दिव्यांग ने पेंशन के लिए तेरह अक्टूबर को अप्लाई किया और उसी दिन उसकी पेंशन बन गई, जबकि झज्जर जिले में महीनों से अनेक पात्र अपनी पेंशन बनवाने के लिए चक्कर काट रहे हैं। ऑनलाइन अप्लाई करने के बाद पात्र आवेदक अपनी पेंशन संबंधी दस्तावेज भी जमा करवा चुके हैं, लेकिन उनकी पेंशन नहीं बन रही। क्या तमाम अनिवार्यता पूरी करने के बावजूद पात्र सरकार द्वारा निर्धारित सम्मान पाने का हक नहीं रखते?
तीन जिलों की सीमा को छूता लेकिन विकास से अछूता, उनसठ गांव का रकबा नहीं है एक भी शहर या कस्बा। बड़ौदा विधानसभा की कहानी इन्हीं दो लाइनों में सिमट जाती है। जाटलैंड का सबसे महत्वपूर्ण किला बड़ौदा हमेशा से ही राजनीतिक गलियारों में चर्चित रहा है। उन्नीस सौ सड़सठ में जब पहली बार चुनाव हुए थे, उसके बाद से लेकर अब तक 2020 तक तिरपन सालों में बड़ौदा की जनता ने 12 बार स्पष्ट जनादेश दिया है। सिर्फ दो बार ऐसा हुआ है कि मुकाबला त्रिकोणीय रहा है, वरना तो हर बार बड़ौदा के लोग सिर्फ दो प्रत्याशियों या दलों के बीच ही चुनाव करते आए हैं। जिन दो बार मुकाबला त्रिकोणीय रहा है वो साल उन्नीस सौ सतहत्तर और 2019 के विधानसभा चुनाव रहे हैं, जहां पर बहुत ही कम अंतर से जीत और हार का फैसला हुआ था। उन्नीस सौ सतहत्तर में जहां जीत का अंतर 4319 था, तो वहीं 2019 में सिर्फ 4840 मतों ने हार जीत का अंतर तय किया था। अब मजे की बात यह है कि अब उपचुनाव में भी कुछ ऐसी स्थिति बनती दिखाई दे रही है। शुक्रवार को नामांकन के आखिरी दिन भाजपा से योगेश्वर दत्त, कांग्रेस से इंदुराज नरवाल के मुकाबले के बीच कपूर सिंह नरवाल ने आजाद प्रत्याशी के तौर पर ताल ठोक दी है। इसी वजह से एक दिन पहले तक सिर्फ कांग्रेस भाजपा के बीच नजर आ रहा चुनाव अब त्रिकोणीय बनता नजर आ रहा है। haryana सरकार ने आरटीए की रेड टीम के अधिकारियों और कर्मचारियों को लेकर एक बड़ा फैसला लिया है। सरकार अब इन अधिकारियों और कर्मचारियों के शरीर पर बॉडी कैमरे लगाएगी ताकि ये अधिकारी और कर्मचारी कहीं भी रेड करने जाएं तो सारी घटना इसमें रिकॉर्ड हो सके। इन कैमरों में हर गतिविधि कैप्चर होगी। यह जानकारी आज प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान haryana के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने दी। उन्होंने कहा कि आरटीए की रेड टीम के अधिकारियों और कर्मचारियों के शरीर पर अब बॉडी कैमरे लगेंगे ताकि सारी बात की रिकॉर्डिंग की जा सके।